गुड इवनिंग दिस इस आशीश एंड वी आ गॉइंग टु डिसकस अन्यू एडिटोरियल एंडिंग इंडिंग इंप्यूनिटी हमेशा की तरह बहुत सारे वकैबलरी बहुत सारे वर्ड्स नए वर्ड्स आपको मिलेंगे नोट करते चलिएगा अपना जो साथ है वो बनाए रखिएगा मिन्स लगातार लाइक करते रहिए लगातार शेयर करते रहिए और पहली बार ये सेशन अगर आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बैल बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आगे के वीडियो भी आप तक पहुँचे देखिए आज हमारे यहां संस्तान से दो स्विध्यारतियों का सेलेक्शन हुआ है और स्टूडेंट्स का सेलेक्शन मैंने फोटोग्रैप्स पोस्ट की हैं कम्यूनिटी में और बहुत सारे और स्टूडेंट्स हैं हमारे इंस्टूशन से तो यह एक खुशी की बात है गवरानवित करने का विशे है हमारे लिए और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी जो चैनल से जुड़े हुए हैं दूर दराद से छेतर से बिलोंग करते हैं वो इस चैनल के जरिये ही क्यों न हो लेकिन कुछ सीख कर उन चीजों को अच्छे से अपलाई करना सीखें एक्जामिनेशन में और अच्छे मार्क्स लेकर आएं हाई स्कोर अरजित करें ताकि आपका भी सेलेक्शन हो आपकी भी जिन्दगी आसान बन जाए इन्ही सब शुपकामनाओं के साथ मैं शुरू करता हूँ या आज का एडिटोरियल एंडिंग इंप्यूनिटी देखें इंप्यूनिटी का मतलब क्या है इंप्यूनिटी से मतलब होता है इंप्यूनिटी कह सकते हो या एक्जैम्ट्षन from punishment कह सकते हो इंप्यूनिटी का मतलब होता है exemption from punishment means दंड मुक्ति को बोलते हैं punishment से free हो जाने को बोलते है impunity impunity को end करते हुए Delhi High Court retrieves a lost cause and convicts those behind Hashim Pura massacre massacre का मतलब होता है mass murder को बोलते है ये एक बहुत बड़ी संख्या में लोगों को मार देना नर संख्यार होता है Delhi High Court जो है फिर से उसने recover किया है retrieve का मतलब है recover करना फिर से उसने recover किया है जो lost cause था lost cause का मतलब था a thing which cannot be done or change this successfully that is called lost cause कि अब उसका कुछ नहीं हो सकता है retrieve नहीं हो सकता है उस चीज़ को recover किया है and convicts और दोशी ठहराया है उन लोगों को जो हाशिम्पुरा massacre के पीछे थे नर संख्यार जो था उसके पीछे थे the conviction of 16 personnel of the provincial armed constabulary for the massacre of Muslims committed 31 years ago is a rare instance of the justice system responding to the cry for accountability and justice conviction of 16 personnel परस्यार करंचारी होता है जो P.A.C. के 16 करंचारी थे उन पर दोशार open conviction का मतलब दोशार open है for the massacre नर संख्यार के लिए अब Muslims Muslims का नर संख्यार हुआ था 31 वर्स पहले की घटना है is a rare instance ये एक दुरलब सा उधारन है instance का मतलब होता है उधारन of the justice system न्याइक रिवस्ता का responding to the cry की उन्होंने उन चीखों को सुना है आपके जवाब दे ही दिखाई है जिमजारी दिखाई है तो उसको निभाते हुए HC ने उनको 16 जो परसोनल थे उनको सजा सुनाई है by sentencing by preposition इसलिए ING का प्रयोगी यहां पे है sentencing का मतलब punishing कह सकते हो punish करना डंडित करना तो सजा देते हुए the 16 men to imprisonment 16 वेक्तियों को कैद सुनाई है jail के सजा कारावास की सजा सुनाई गई है for the remainder of their life उनके पूरे जो बाकी का जीवन बचा है उतने समय तक means यह तो till death हो गया है the Delhi High Court has signal Delhi High Court ने संकेच दिया है an end to the impunity कि भई दंड मुक्ति की जो विवस्ता है उसका हमने अंत कर दिया है they had seemingly enjoyed all along due to system delays क्योंकि पहले से ही ऐसा लगता है कि उन्होंने enjoy कर लिया है सब कुछ क्योंकि 31 वर्ष बाद में यह decision आया है तो पहले से ही आपने enjoy तो कर लिया है तो अब impunity की आवशकता भी नहीं है क्योंकि systematic delays था means बहुत देरी से निरने आया and perfectionary perfunctory investigation perfunctory का मतलब होता है uninterested or careless सतही superficial कह सकते हैं superficial investigation क्योंकि जास परताल की गई थी वो superficial आधार पर की गई थी उपरी तोड़ पर की गई थी तो उसके चलते पहले से enjoy कर चुके हैं life को तो अब impunity का system जो है वो end करने की बात यहाँ पे high court ने की है an hour after sunset on may 22nd 1987 22 में उन्हों 87 की बात है सुर्यास्त के एक घंटे के बाद about 45 men from हाशिमपुरा village 45 लगबग विक्ती थे हाशिमपुरा village से near मीरट मुत्रपदेश उनका पहरन किया गया in a P.A.C. truck P.A.C. truck में most of them shot उनमें से अधिकांस जो हैं उनको गोली मार दी गई and their bodies thrown into two canals और उनकी जो शरीर है उनकी जो dead body है वो नहर में फैंक दी गई है ना उनकी bodies को नहर में फैंक दिया canals का मतलब नहर they were among more than 600 people rounded up by the security forces round up का मतलब आप arrest कह सकते हैं ठीक है ना समूल को गिरफतार करना round up कहलाता है तो वो उन 600 सेदिक लोगों में से थे जिने गिरफतार किया गया था security forces के दुआरा after the brother of an army officer was killed in communal violence जब सामुदाइक एक हिंसा हुई थी communal violence हुई थी उसमें जब एक army officer का भाई मारा गया था उसके बाद की घटना है and two rifles were stolen by writers और जो दंगा भड़काने वाले लोगों सो writers बोलते हैं उनके दुआरा दो rifles चुरा ली गई थी from the P.A.C. P.A.C. से the police letter established 38 deaths police ने उसके बाद बताया कि भी 38 deaths हुई but could not find the bodies of 22 of them लेकिन उनमें से 22 की body ही नहीं मिली the U.P. Crime Branch C.I.D. filed a charge sheet in 1996 against 19 P.A.C. personnel 19 P.A.C. personnel के खिलाफ Crime Branch और C.I.D. ने मिलकर एक charge sheet file की including Surinder Pal Singh जिसमें Surinder Pal Singh का भी नाम है commander of the C company of the 31st Battalion जो की commander थे C company 41st Battalion के the prosecution case was begged अब जो prosecution का मतलब है वो party जो who is prosecuting means institute of conduct legal action against someone तो किसी ने जिसमें case दायर किया prosecution case है तो prosecution case था उसको सहारा मिला by the testimony of testimony of proof कह सकते हो सबूत कह सकते हो कि उनको 5 विक्तियों का proof मिला 5 विक्तियों ने सबूत दिये जो कि survive कर गए थे being short and thrown into water bodies इनको गोली मारना और जो ये घटना हुई थी water के अंदर पानी मतलब पानी में जो फैंक दिया गए था dead bodies को उनसे survive जिन्हों ने किया था उनमें से 5 लोगों ने सबुत बताए in 2015 2015 2015 में the trial court acquitted all the 16 available accused 16 जो accused थे available उपलबदे के 19 की खिलाफ चार्शिट दायर की किए दोश्मुक्त करार दिया गया acquitted का मतलब दोश्मुक्त होता है as it did not have evidence on the identity of the truck or the P.A.C. men traveling on it क्योंकि इसमें कोई evidence नहीं था थी कि did के साथ में V.0 लगता है इसलिए यहाँ पे have का प्रियोग है it did not have evidence क्योंकि इसमें कोई सबूत नहीं मिला on the identity of the truck truck की identity को लेकर or the P.A.C. men traveling on it या फिर P.A.C. men जो उसमें यात्रा कर रहे थे उसको देखकर कोई भी सबूत वहाँ मिला नहीं इसके चलते सबूतों के अभाव में उन्हें रिया करना पड़ा इन देखतीयों को एक paragraph उने complete कर लिया है लाइक करते रहिएगा लगाता क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि ये एक चीज है जो मुझे encourage करती है और हर एक instructor हर एक teacher को encourage करती है the enmas enmas का मतलब क्या है enmas का मतलब है all together as a group Samhu को बोलते है enmas acquittal जो ये Samhu हात्मक दोशमुक्ति की बात हुई was a travesty of justice वो justice का मखोल था मजाक उड़ाया गया था ऐसा माननी जीए travesty मतलब मखोल होता है ये आप distortion कह सकते हो poor imitation कह सकते हो there was great concern that document that could have helped the Nail the accused had been weeded out ये गड़ी चिंतिया का विशे था कि जो दस्तावेज help कर सकते थे ROP को पता लगाने के लिए पकडने के लिए Nail का मतलब यहां पर capture करने के लिए catch करने के लिए had been weeded out वो सारे nust हो गए थे वो सारे separate out हो गए थे filter out हो गए थे weeded out का मतलब है filter out separate या फिर nust हो जाना it is to the credit of the Delhi High Code Delhi High Code को इस phrase आता है that it was not content प्रियोखम करते है it was not content with merely examining merely का मतलब only के वल इस evidence का examine करने से संतुष्ट नहीं था produced before the trial court जो की trial court के सामने evidence रखे गए थे accepting a plea plea मतलब याचिका by the National Human Rights Commission National Human Rights Commission के दवारे याचिका accept करते हुए it allowed additional evidence to be recorded इसने allow कर दिया कि अत्रिक तो जो evidence है उनको भी record किया जाए by trial court even as the appeal was pending चाहे appeal pending ही क्यों नहीं the C company's registers C company का तो registers है with records of the movement of P.A.C. vehicle जिसमें सारा record था कि P.A.C. vehicles कहां कहां movement हुआ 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 कहां कहां गए and the deployment of personnel और जो personnel है जो कहें कि जो करमचारी है उनका deployment कहां कहां था कहां तैनाती की deployment का मतलब तैनात करने को बोलते हैं provided the evidence to pinpoint pinpoint का मतलब लिख लीजिएगा identify पता लगाना identify को बोलते है pinpoint अब provided the evidence उन्होंने इन सब चीजोंने सबूत पेश किये to pinpoint both the truck that had left the police lines दोनों चीजों को पता लग गया इससे कि truck जो कि police lines से निकला था and its occupants और उसमें कौन-कौन occupy कर रहे थे रिक्तिस्तानों कौन भर रहे थे means truck में कौन-कौन लोग थे these records were not available to the trial court ये सारे जो records थे वो available नहीं थे trial court के सामने apart from bringing home the culpability of the accused उसको highlight करने के अतिरिक्तिफ apart के साथ में from लगेगा देखे प्रेपजिशन ही बताता हूँ आता हूँ आता हूँ ये प्रेपजिशन बहुत ही important है और यही एक ऐसी चीज़ है जो आपको याद भी करनी है बाकि देखे रूल सभी को आते है कॉमन चीज़े है culpability of the accused तो दोशियों का आरोप ना के वर इन्होंने emphasize किया highlight किया the high court concluded that high court ने ये भी निशकर्स निकाला conclude निशकर्स निकाला या इसका अंत करना that these were custodial deaths कि ये जो death थी वो custodial थी custody में इनकी मरत्य हुई as well as targeted killings of people from a particular community और साथ साथ में target करके मारा गया है और एक ही community के लोग मतलब Muslims को ही मारा गया था the hashimpura मसकर case will be long remembered ये hashimpura जो नरसंगार हुआ है इसको लंबे समय तक याद रख किया जाएगा both for the unconsignable delay unconsignable का मतलब होता है unethical, unethic एक तो जो delay हुआ है judicial system में judicial system has become judicial system आदत जिसको पढ़ गई है ऐसी आदतन एक चीज है कि delay करते ही है court के case को habituated में तू लगता है proposition याद रखिएगा and for the manner और वो तरीका in which a case almost lost has been retrieved और जिस तरीके से जो एकदम से lost हो गया था case इसको retrieve नहीं किया जा सकता था उसको retrieve किया गया है higher judiciary की द्वारा it is also a reminder ये एक reminder भी है याद दिलाने वाले चीज़े there is a constant need for a reassurance कि एक लगातारे काविशक्ता है पुने आश्वस्त करने की that policing and the criminal justice कि जो भी police का कार्यवाही है और criminal justice है process in the country इस country के country में तो process है will remain fair वो हमेशा fair रहेगा इमानदारी पून रहेगा and free from all manner of prejudice prejudice बनता होता है पुर्वा ग्रह पहले से ही अगर आपने विचार बना लिए किसी के खिलाफ वो पुर्वा ग्रह कहलाता है और हर प्रकार के पुर्वा ग्रह से मुप्त रहेगा free के साथ में from preposition आएगा ओके यह हमने discuss कर लिया है like जरूर कर दीजिए फिर याद दिलाद आपको like करना है share करना है अगर पहली बार session देख रहे हैं तो subscribe करके bell button click करना है लगातार session मिल रहे है एक बार अगर आप PDF मिल रही है PDF को अगर आप download करके देखेंगे बहुत सारी PDF कठी हो चुकी होँगी आपके पास आप उनको लगातार revise करते रहें क्योंकि revision जो है वो आपको pay करेगा okay thanks a lot for watching this one see you tomorrow with a new editorial till then goodbye